मानी अध्यक जी मानी अध्यक जी कॉंग्रेस या उसके समर्थक दल किस तरह से लोककंत्र का गलाद होटते हैं वो मैं गुदारन हूँ मैं गाउं में पैदा हुआ मेरे माँ पिता जी आज भी गाउं में रहते आज जब मैं पार्लेमेंट के लिए चल रहा था तो मेरी माँ आज एम्स देवघर में भरती है सर उसने मुझे फोन किया कि बेटा यदि पार्टी तुमको मौका देती है तो आज इस बिल के बारे में जरूर बोले और इसलिए कहा उसने कि जो महिला है सर आज यदि सारे पुरुस यहां मौझूद है उसका कारण महिला है यदि महिला नहीं होती तो पुरुस का कोई एक्जिस्टेंस नहीं होता और आज क्योंकि कॉंग्रेस की गलतफामी है गलती है सर और ये जितने अपोजिशन के लोग है वो इतने वर्सों तक इस बिल को लेकर नहीं आए हमारे मानने प्रदान मंत्री जी ने ये नैतिक साहस दिखाया हमारी पार्टी ने ये नैतिक साहस दिखाया आज हम बिल लेकर आए हैं इनके पेट में डर्द हो रहा है हम बर्सों से सुनते रहे सर कि जननी जन्म भूमिशो स्वरगाद पीगरियसी यत्र नारियस्तु पुजयंते रमंते तत्र देवता लेकिन क्या हुआ इस देश में महिलाएं स्कूल एजुकेशन के लिए परिशान थी जब तक माननी अटल व्यारी बाजपी जी की सरकार नहीं आई सर्व सिक्षा अभिय खाना बना कर जाना पड़ता था सर्व और इसको जब हमारे प्रधान मंत्री जी ने देखा तो मिड़े मिल स्कीम जब तक की सरकारी स्कूलों में लागू नहीं हुआ तब तक महिलाओं की संक्या बच्चियों की संक्या नहीं बड़ी सर्व और उसके बाद जो सबसे बात की तो उनको सम्मान दिया सर सारे स्कूल में स्मिती रानी जी उसके चार्डी मिनिस्टर थी सारे स्कूलों में सोचाले बनाकर महिलाओं कैसे अच्छा से पढ़ेंगी बत्या कैसे आगे बढ़ेंगी उसी का ये उधारन है और उससे आगे बढ़कर आज जो कल से लेकर परसों से लेकर मानने प्रधान मंत्री जी लगातार बोल रहे हैं कि सही समय है यही समय है और इसी समय पर आज ये एतिहासिक सेशन बुलाकर मानने प्रधान मंत्री जी ने महिलाओं को जो सम्मान देने का काम किया उसके लिए हम भारती जन्टा पार्टी के कारी करता गौरवान भी थे हैं और हम उनका आदा और रमन करते हैं कि उन्होंने महिलाओं को आरक्षन देने का फैसला कि सर मैं पढ़ रहा था काफी बाते कही मैं कैवल दो-तीन चीजें बताना चाहता हूँ फिर अपने विषे पर आऊंगा सकता ये देश इस संबिधान से चलता है और इसका आर्टिकल एटी टू मनिश टिवारी जी यहां बेटे हुए कल से लगाता है रहे हैं वो संबिधान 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 की बात कर रहे हैं अभी सोनिया जी ने भी बोलते हुए बाते कही कि अभी क्यों नहीं लागू कर दिया कब से लागू कर देंगे ये देश संबिधान से चलता है मैं आर्टिकल टू फोटी टी और टू आर्टिकल टू फोटी टी जिसके लिए कि उन्होंने बड़ा आपने आपको गौरवानवित महसूस किया कि हमने पंचायत में महला रिजर्विशन लागू किया बड़ा अच्छा किया लेकिन ये आर्टिकल में 243D और 243D हमने तो नहीं दिया आप दोनों को पढ़ लिजिए 243D और T किया पंचायत में किस तरह से रिजर्विशन होगा और मिनिस्फल कॉर्परेशन में किस तरह से रिजर्विशन होगा आपने उसके लिए कभी OBC की बात तो नहीं की यदि इस आर्टिकल में यदि आपने डाला होता OBC की बात तो आप जब करिए बहुत अच्छा इतने वर्सों से आपको नहीं दिखाई दिया उसी तरह से 1947 से लेकर उन्चास तक ये पूरा सम्विदान सभा चलता रहा परसों से यही भासन सुन रहे हैं सर इस Constituent Assembly से लेकर 1952 से लेकर आज तक चुना हुआ कभी किसी ने राज्यसभा में रिजर्वेशन की बात नहीं की विधान परिशद में बात नहीं की आज भी राज्यसभा में सिरूल कास और सिरूल ट्राइब को रिजर्वेशन नहीं है विधान परिशद में सिरूल कास और सिरूल ट्राइब को इस बिल को लाती है तो आप काते हैं राजी सभा में रिजर्वेशन नहीं है, विदान परशद में रिजर्वेशन नहीं है, आप पंचायत में कहिए कि कोई OBC को रिजर्वेशन नहीं होगा, चाहे मिनस्फल कॉर्परेशन में कोई OBC को रिजर्वेशन नहीं होगा, और आर् काम करना चाहते हैं आप उसके ऊपर जो एक काते हैं कि 2024 से लागू कर दीजिए तुरत सुप्रिम कोट में जाएगा और सुप्रिम कोट में तुरत लो इस्टक डाउन हो जाएगा क्या आप चाहते हैं कि महिलाओं को रिजर्वेशन नहीं दे और जिस तरह से आप केवल राज भी करता हूँ यदि यह महिला रिजर्वेशन यहां आया है तो महिलाओं को अधिकार मिलेगा मिलकर रहेगा दुनिया की कोई ताकत इसको नहीं रोख सकती है लेकिन इनके यहां क्या दिक्कत है सर इनके यहां सबसे बड़ी दिक्कत है और अभी जितने स्पीकर बोलने वा और डिलिविटेशन के बाद जो है हम उसको लागू करेंगे और यह अर्टिकल 82 का रहा है यह 82 का रहा है सर सर पूरे पूरे देश दुनिया में कोरोना के कारण लोग मरें माने प्रधान मंत्री जी के कारण आज 140 करोड़ लोग बच गए इस पारलेंमेंट को चलाने में आप जैसे लोगों को क्या समस्या हुई सर लोग सभा राज्य सभा लौबी सभी जगा शांसाट बैट कर कानून पास करतेने रहे भाई मरता था तो भाई का लाज जलाने के लिए कोई नहीं यह जाता था पिता मरते थे तो पिता का लास जलाने के लिए बेटा नहीं जाता था उस कोरोना से बचकर हम आये हैं दो साल के बाद आपका तो आपने क्यों नहीं कराया आपने क्यों नहीं कराया कितने लोग थे जो रोड पर घुम रहे थे कितने लोग थे जो खाना खिला रहे थे सारे जगा के ट्रेन बंद थे सारे जगा की स्थितियां बंद थी भागलपूर पूरा जो है भारत जो है किस तरह के विकट पर स्थिति में था सर माने प्रधान मंत्री जी 140 क्रोड लोगों को बचा के लाए हैं और सेंसस जो संबेधानिक चीज़ है उसको जब हम लागू करेंगे ये लागू होगा आज आप करेंगे क्यों ने लागू किये देश में फिर से ये गलत तरह का माहौल पैदा करने की कोशिश करने सर 2020 और 2021 के माहौल के बाद करोना के बाद कैसे सेंसस लागू हो सकता था कैसे सेंसस हो सकता था और मानि ग्री मंत्री जी बैटें हमेशा करते हैं कि मैं कोई गैर संबेधानिक काम नहीं करूँगा कोई असंबेधानिक काम नहीं करूँगा यदि सेंसस होना है तो उसका भी डेड़ घोसित होगा सेंसस होगा, डिलिमिटेशन होगा और महिलाओं को रिजर्वेशन में लगा यही तो इस बिल में 334 से जिसके बारे में की मानदी कानून मंत्री जी कह रहते है सर लेकिन क्या समस्या है कि ये अपने जो 26 पार्टियों का एक जो घमंडिया गठबंदन मनाया है सर, इंडी अलाइंस इंडी अलाइंस उसके सारे नेताओं का मैं हासन पढ़ रहा था आज सोनिया जी जब बोल रही थी तो मुझे लग रहा था कि वो राजनीती से उपर उठकर बोलेंगे क्योंकि वो अपोजिशन की आवास थी मैं उड़ा सम्मान करता हूँ सर इस महिला रिजर्वेशन के लिए जिन महिलाओं ने पार्लेमेंट के अंदर और पार्लेमेंट के बाहर सबसे ज़्यादा वो आवाज उठाई वो बेंगॉल की गीता मुखरजी थी और भारतिय जन्ता पार्टी की सुस्मा स्वरास थी ये दोनों यदी नहीं रहती तो आज ये दिन भी देखने को नहीं मिलता 33% यदी रिजर्वेशन लोकसभा और बिधान परिश्याद बिधान सभा में यदी लागू होने वाला है और मानिए क्रेडिट लेना जाती है कि हमारा बिल है ये बिल आपका नहीं है आप जो बिल लेकर आए वो गलत बिल है और यदि इसके लिए किसी ने अंधोलन किया तो वो गीता बुकर जी है वो सुस्मा सुराज है आपने ये नहीं बोलकर इस महिला बिल में भी राज़नीती करने के कोशिस की और आज का पूरा क्रेडिट जो जीता हूँ सिकंदर जो गोल मारता है या बंगाल के लोग बैटे हुए हैं जो गोल मारता है उसी के नाम से गोल माना जाता है मानिए प्रधान मंत्री जी गोल मानने को तयार है ये भारती जंटा पार्टि का भील है और ये मानी प्रदारमित्री जी का भील है आपको ये माना पड़ेगा दूसरा सवाल है कि इनके जो अपोजिशन के लोग है सब जो 26 पार्टियों का इंडी गटवादन मना है इसमें आप समझे इनकी भावना कैसे है महिलाओं के बारे ये किसा सोचते हैं? ये सोचते हैं अब नहीं रहें इसी सदन के सदस थे, राजी सवा के भी सदस थे, इनके पार्टि के बड़े नेता थे, अबोजिशन के. वो कहते हैं कि परकटी महिलाएं आजाएंगें. क्या महिलाओं के लिए इस तरह की बाते हूनी चीएं? दूसरी बात दूसरी बात जो है ये दूसरे नेता जो है 2011 में मैं मैं अध्यक जी मैं अध्यक जी आपको दो कहानी बताना चाहता हूँ और ये वर्सों से मेरे मन में था इस पार्लेमेंट में दो बार संजोग से मैं 2009 में सांसाथ बनकर आया अनुराग ठाकुर जी से लेकर राजनाजी सवों के साथ काम करने का मौका मिला सथ 2011 और 2013 में दो भेंकर घटना हुई इसी विल में 2011 में जब 2010 में ये बिल पास हो गया राजसभा में और जब यहां 2011 में जिसकों कि ये लागू नहीं करना चाहते थे बिल लेकर आए और जब बिल इदोर से इंट्रोड्यूस हो रहा था तो इन्ही के सहयोगी दल के सांसदों को इसी कॉंग्रेस ले इसी विल में पीटा साथ दो बिल था एक माहिला रिजर्वेशन का 2011 में यही वी नरायन स्वामी बिल को पेस कर रहे थे समाजबादी पार्टी के यसवीर सिंग सिरूल कास थे सर यही यसवीर सिंग यहाँ पारलिमेंट में उस तरफ से गए वी नरायन स्वामी का हुनोंने बिल खीच लिया इस पारलिमेंट में इसी लोग सवामे सर सबसे पहले बेल में यदि उसका कॉलर पकड़ने के लिए कोई आया तो यही मैडम स्वीमती सोनिया गादी जी तरफ से और नीरत सेकर वहाँ खड़े थे मुलाइम सिंग यादब बाहर थे और मैं वहाँ से कूट कर टेबल पर आया और मैंने कहा कि आप यहां की तानासा नहीं है आप यहां की रानी नहीं है इस बेल में आप मार पिट नहीं कर सकती हैं और इनके जो तिने लेपिडेट थे विल यदि बीजेपी नहीं होती ही तो आज के डेट में हमारे सांसद नहीं बसते हैं आपने तो सांसदों के हद्या करने की गोश्ष इसके और उसी दल के साथ उसी 26 दल के साथ यह आये हैं जिनका की मांग सिकता ही नहीं है कि महला को रिजर्वेशन मिले चाहे वो रास्टे जन करनून के विरोध में जाकर इस संविधान के विरोध में जाकर और उसके सारे उधारने के 96 से लेके आस तक क्यों नहीं लागू हुआ उसी के कारण ये कभी OBC रिजर्वेशन की बात करते हैं कोटा विदिन कोटा की बात करते हैं राज्य सभा में जो है उसको अधिकार दे सब करते हैं विद्धान परिशद में क्यों नहीं रिजरवेशन दी आ उसकी बात करते हैं फिर वह बात करते हैं कि मेरे माँ पिता जी मेरे माँ पिता जी आज भी गाउं में रहते हैं यदि बाबा सहाब अंबेदकर का या संभिधान नहीं होता भारती जन्ता पार्टी नहीं होती उस दिन में मैंने कहा उस दिन में मैंने कहा कि आपने गाउं नहीं देखा है गरीभी नहीं देखा है आए ही जयल में बंद हैं, डौरी के केस में जिस तरह से आपने बनाया, आज यदि आपने कई इक कानून ऐसे पास किlastिए हैं, जिस में लोग महिलाओं को नोकरी देने के लिए तयार नहीं होते हैंimmeलाओं को रोकने का प्रेयास किया, महिलाओं को बढ़ाने का प्रेयास नह जिस पल में यह इतिहास बन रहा है वो केवल और केवल मांगे मोदी जी की देन है भारती जंता पार्टी की देन है हम संभिधान संबत काम करते हैं और मेरा सब उसे आग रहा होगा कि दल पार्टी से उपर उठकर जो यह संभिधान आटीकल 82, 4844, 243D और 243T जिन आधार पर यह संभिधान चलता है उसके आधार पर इस श्रीब